एक बार की बात है, एक पक्षी था जिसका पंख टूट गया था, जिस कारण पक्षी उड़ नहीं सकता था और यह हर समय बहुत दुखी रहता था। वह पूरे दिन एक पेड़ की डाली पर बैठा रहता था और दूसरे पक्षियों को उड़ते हुए देखता था। एक दिन एक बुद्धिमान बूढ़ा उल्लू पक्षी के पास आया। उल्लू ने कहा, तुम इतने उदास क्यों हो? पक्षी ने कहा, मेरा एक पंख टूट गया है और मैं उड़ नहीं सकता। मैं अन्य पक्षियों से अलग हूं। उल्लू ने कहा, आप अलग नहीं हैं, बस आपका एक पंख टूटा हुआ है, लेकिन आपके पास एक सुंदर दिल है। आप जीवित बचे हैं। पक्षी ने कहा, मैं जीवित बचे हुए जैसा महसूस नहीं कर रहा हूं, मैं असफल महसूस कर रहा हूं। उल्लू ने कहा, आप असफल नहीं हैं, आपको सिर्फ चुनौती दी गई है, लेकिन चुनौतियां हमें कमजोर नहीं मजबूत बनाती हैं। वे हमें उन चीजों की सराहना करने के लिए प्रेरित करती हैं जो हमारे पास हैं। वे हमें उन चीजों की सराहना करने के लिए प्रेरित करती हैं जो हम कर सकते हैं। चिड़िया ने कहा, मुझे नहीं पता कि ताकतवर कैसे बनना है। उल्लू ने कहा, तुम पहले से ही मजबूत हो। तुम यहां तक जीवित बचे हो। तुम एक टूटे हुए पंख के साथ जीवित बचे हो। तुम जितना सोचते हो उससे कहीं अधिक मजबूत हो। पक्षी को उल्लू की बातें सही लगा। पक्षी को एहसास हुआ कि उल्लू सही कह रहा है। पक्षी ताकतवर था। पक्षी यहां तक जीवित बचा था। पक्षी टूटे हुए पंख के साथ बच गया था। वह पक्षी फिर से उड़ने का फैसला किया। वह कोई दिनों तक कोशिश करता रहा। कोई बार गिरा, लेकिन फिर से कोशिश करने लगता था। वह कभी हार नहीं माना। उन्हें खुद पर पूरा विश्वास था और उसी तरह पक्षी फिर से उड़ने लगा। पक्षी टूटे पंख के साथ खुले आसमान में उड़ गया। हम सभी मनुष्य हैं और हम सभी के जीवन में चुनौतियां हैं, लेकिन अगर हम खुद पर विश्वास रखें और कभी हार न माने तो हम उन चुनौतियों पर काबू जरूर पा सकते हैं। अपने आप पर यकीन रखो। आप जितना सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा मजबूत हैं। यदि आप खुद पर विश्वास रखते हैं तो आप अपनी चुनौतियों पर काबू पा सकते हैं। कभी हार न मानना, चाहे परिस्थितियां कितनी भी कठिन क्यों ना हो, कभी हार न माने। लड़ते रहो और अंत में आप अपने लक्ष्य जरूर प्राप्त कर लोगे।